हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत हैं हमारे यूटूब चैनल कभिंदर भईया पर तो दोस्तो आज हमनोग कक्छा छे का महान वेक्तितो पढ़ेंगे आज हम लोग पाठ 15 पड़ेंगे हमारे पाठ का नाम है महराजा सुहेल देओ तो आज हम लोग इस पाठ का सारांस देखेंगे चलिए दोस्तो इस पाठ का सारांस देखते हैं बहराईच महरसी अश्टा ब्रक और भगवान बुध की तप अस्थली रहाम है देखें दोस्तो यह जो बहराईच है यह महरसी अश्टा वक्र और भगवान बुध का तप अस्थली है यहाँ पे वो आकर तप करते थे ठीके आगे देखते हैं इस जनपद में बाबा गंज रेलवे स्टेशन से तीन कीमी दूर चर्दा नामक अस्थान है यहाँ सुहेल देव नामक राजा राज करते थे जो यह चर्दा नामक अस्थान है यहाँ पे सुहेल देव नामक एक राजा थे जो यहाँ पे राज करते थे आगे देखते हैं इन्हें सुहीरी ध्वज भी कहा जाता है जो यह सुहेल देव नामक राजा है उनको सुहीरी ध्वज भी कहा जाता है चर्दा का डी इनका किला माना जाता है जो चर्दा का डी है यहाँ पे इनका जो किला माना जाता है वीर राजा सुहेल देव ने पहाडी राजाओं की सयुक्त सेना गठित करके चितोरा जील नामक अस्थान पर महमूद गजनवी के नवासी सयद सालार मसूद गाजी को परास्त कर मार डाला था जो यह वीर राजा सुहेल देव थे उनकी जो पहाडी राजा के राजाओं जो सयुक्त सेना गठित करके चितोरा जील नामक अस्थान पर महसूद गजनवी के नवासी सयद सालार समूद गाजी को उन्होंने परास्त कर उसे मार डाला था ठीक है आगे देखते हैं आगे हैं इन्होंने अन्य विदेशी आक्रवण कारियों से भी लोहा लिया था और प्राजा की सुरच्छा की थी चितोरा जील के किनारे एक मंदिर बनाया गया यही राजा सुहेल देव की एक मूर्ती भी अस्थापित की गई है यहाँ पे चितोरा जो जीले उसके किनारे एक मंदिर बनाया गया था जहाँ पे सुहेल देव की एक मूर्ती भी अस्थापित की गई थी आगे देखते हैं इनकी स्मृत्ती में इस अस्थान का नाम सुहेल नगर रखा गया सुहेल दिव के नाम पर उनकी याद में वहाँ पे एक मतलम नाम रखा गया था सुहेल नगर ठीक है उस अस्थान का नाम रख दिया गया था आगे देखते हैं प्रती वर्स वसंत पंचिमी को यहां मेला लगता था कहां पे तो सिहे सुहेल नगर में उनकी स्मृति में जो अस्थान बनाया गया था नाम दिया गया था वहां पे प्रती वर्स याने की हर वर्स वहां पे वसंत पंचिमी को मुहां पे मेला लगता है ठीके उनकी याद ने तो दोस्तो आपको अमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में चिरूर बताईएगा धन्यवाद